So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सैमसंग डिवाइस में अगर आपका ऑलरेडी एक ईमेल आईडी है बट अगर आपको दूसरा ईमेल आईडी बनाना हो तो इसकी क्या प्रोसेस है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने सैमसंग डिवाइस की सेटिंग्स को ओपन कर लेना होगा। देन आपको स्क्रॉल करना है और आपको क्लिक करना होगा अकाउंट्स एंड बैकअप पे। अकाउंट पे क्लिक करेंगे आप लोग, यहाँ पे आप अपना गूगल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका गूगल अकाउंट आ जाएगा, ठीक है, जो पहले वाला गूगल अकाउंट रहता है, ठीक है। तो सिंपल आपको बैक आना है और आप क्लिक करेंगे गूगल पे। इस टाइप का आपको इंटरफेस शो करेगा। सिंपल आप ईमेल आईडी पे क्लिक करेंगे, ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक करिएगा, चेकिंग इन्फो का इंटरफेस मिलेगा, वेरीफाई your identity, तो आइडेंटिटी, तो आपको अपना लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डाल देना है यहाँ पे। फिर से आपको चेकिंग इन्फो का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे आता है ईमेल और फ़ोन। अगर आपका ऑलरेडी ईमेल आईडी है तो आप यहाँ पे उसे लॉगिन कर सकते हैं, बट अगर आपको यहाँ पे क्रिएट करना है तो आप क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे फॉर माई सेल्फ, या फिर बिजनेस अकाउंट ओपन, ओपन करना हो तो वो कर सकते हैं आप लोग। माई सेल्फ पे क्लिक करेंगे आप लोग। आपको सिंपल यहाँ पे फर्स्ट नेम लास्ट नेम डालना होगा, सर नेम डालना होगा। देन आपको अपना ईमेल आईडी बना लेना है, पासवर्ड डाल लेना है। बहुत ज़्यादा ईजी प्रोसेस है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। ओके, सो सिंपल आप यह मेथड से यह सेटअप कर सकते हैं। सो टॉपिक इज कवर. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.